लोगों ने देखा कि लोगों को complications हुए, as a neurosurgeon आप इसको कैसे देखते हैं और किस तरहीके के complications लोगों को हो रहे हैं neurology से अगर हम लोगों इसको समझना चाहें? सबसे पहला धन्यवाद, covid के बाद में काफे सारे complications, काफे सारे जो चीजें नहीं देखने को मिली हैं, तो उसमें और issues, learning disability वगड़ा बच्चों में काफी आई हैं और long term जो complications है, long term complications में देखा गया है कि जो peripheral neuropathies हैं, जैसे हाथ पेर का कमजोर हो जाना, ना चलना, Gulenberry syndrome, facial nerve palsies, और stroke मतलब brain में जो paralysis जो होता है, उसके incidences बढ़ गए हैं पहले से, तो कहीं ना कहीं से कुछ studies हो रही है, हलांकि कुछ लोग, कई autopsies भी हो रही हैं कि इस तरह के complications आ रही हैं, कई लोग उसको long COVID भी कह रहे हैं कि उनके autopsies में COVID positive आ रहे हैं उसमें, तो इस तरह के incidences हैं, thrombogenic incidences हैं, brain के और heart के दोनों के बढ़ गए हैं. क्या कारण है क्योंकि हम लोगों ने देखा और ये बहुत तेजी के साथ हो रहा है, बहुत all sudden हम लोग देख रहे हैं, लोगों की death हो रही हैं, समझ में नहीं आ रहा है कि अचानक से कैसे death हो गई, क्या ये post COVID की वज़े से हो रहा है, क्या कारण है इसके पीछे का अगर इसको आप बता पाएं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं आज कर देखें तो जितने patients हैं उनमें मैंने बताया stroke मादब brain में clot आना और heart clot मादब heart attack इनके incidences काफी ज़्यादा बढ़ गए हैं तो different different studies में आ रहा है कि virus में जो long term complication है उसमें कुछ atherogenic properties है मतलब जो आपकी blood vessels है, arteries है, उन्हें clotting के chances पहले से ज़्यादा हो गए हैं तो exactly correlate नहीं हो पाया है, exact studies के अभी जरूत है, long term studies के जरूत है हम उसको pinpoint करने की इसी के कारण हो रहा है, लेकिन definitely incidences बढ़ गए हैं उसके, clotting के incidences brain में, heart में बढ़ गए हैं पहले से